Hello everyone and welcome back to my channel. So आज का टॉपिक है keyboard. सो, जैसे कि पिछली वीडियो में मेरे पास एक क्वेश्चन आया था कि Laptop से हम माउस को कैसे connect करते हैं, वैसे ही सिमिलरली एक और क्वेश्चन बहुत ज़्यादा दो तीन बार रिपीट हुआ है, दो तीन बार नहीं I think उससे भी ज़्यादा बार रिपीट हुआ है। वो ये हुआ है कि Laptop में keyboard को कैसे connect करते हैं। सो, सब मैं ऐसे ही आपको बता देती हूँ, उसके बाद मैं आपको डेमो दे दूँगी, ठीक है। तो Laptop में जिस तरह से आप माउस को connect करेंगे बिल्कुल सेम वे में ही आपका keyboard connect होगा। तो आप मेरी प्रीवियस वीडियो जिसने भी देखी है वो लोग समझ गए होंगे कि कैसे connect करते हैं, ठीक है। जैसे हमने माउस को connect किया था सेम वे ही हम अपने keyboard को connect करेंगे। अब एक और चीज़ दिमाग में आती है कि यार Laptop में तो ऑलरेडी हमारे पास keyboard है, फिर हम एक और keyboard क्यों connect करें। अब देखो ये क्वेश्चन मोस्टली वो लोग पूछ रहे हैं keyboard को कैसे connect करना है Laptop में, जिनका या तो keyboard ख़राब हो चुका है तो कीज़ काम नहीं कर रही, या फिर उनको टाइपिंग सीखनी है। अब Laptop में आप टाइपिंग कर तो सकते हैं, लेकिन टाइपिंग करते करते क्या होता है, हमारी फिंगर कई बार टच पैड से टच हो जाती है और टाइपिंग थोड़ा सा एरर दे देती है। जिनकी स्पीड अच्छी हो गई है उनको तो एरर नहीं देगी, लेकिन जो लोग सीखने की प्रोसेस में हैं उनको थोड़ा बहुत एरर देगी। प्लस अगर हम keyboard पे सीखेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस होगी बिगिनर्स के लिए, ठीक है। तो अब मैं आपको डेमो देती हूँ कि keyboard को हम कैसे connect कर सकते हैं अपने Laptop के साथ। तो उसके लिए आपको क्या करना है, हमने जैसे माउस लिया था वैसे ही हम एक keyboard ख़रीदेंगे ऑनलाइन, ठीक है। और वो keyboard क्या है, डाटा केबल वाला, तार वाला भी हो सकता है और बिना तार वाला भी हो सकता है। अगर तो तार वाला हुआ तो सेम हम एक डाटा केबल को जैसे अटैच करते हैं अपने Laptop में, वैसे ही सेम हम उसके पिन को हम डाटा केबल वाली पिन में अटैच कर देंगे। और जैसे ही हम अटैच कर देंगे, हमें कोई सॉफ्टवेयर अलग से नहीं अपलोड करना, कुछ नहीं। जैसे ही हम अटैच करेंगे, आप एम एस वर्ड खोल के या कोई भी नोट पैड खोल के, कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें आप टाइपिंग कर सकते हैं खोल के देखना, और वहाँ पर उस keyboard से टाइप करके देखना, आराम से टाइपिंग हो जाएगी, ठीक है। और अगर आप तार वाला नहीं लेते और बिना तार वाला keyboard लेते हैं और फिर आपको उसको connect करना है तो वो कैसे होगा। देखो अगर तार वाला keyboard नहीं है आपका, बिना तार वाला है, that is wireless बोलते हैं उसको, तो उसको connect करने के देखो जहाँ तक मुझे लगता है मोस्टली तरीके होंगे या तो ब्लूटूथ, उसका ब्लूटूथ ऑन होगा और वहाँ से laptop का हमेशा ही ऑन होता है, और अगर आपका मैनुअली ऑन होता है मतलब आपको खुद से करना पड़ता है तो आप वहाँ से कर सकते हैं, अपने laptop से अपना ब्लूटूथ ऑन कर सकते हैं laptop का, और उन दोनों को connect कर देंगे तो फिर laptop चल जाएगा। या फिर ब्लूटूथ नहीं तो कोई ना कोई मतलब हॉटस्पॉट, इंटरनेट, कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा जिससे कि वो connect हो वायरलेस। यही तीन चार तरीके होते हैं और तो नहीं होते। तो अब एक और चीज़ मैं एक डेमो के लिए आपको दिखा देती हूँ, क्योंकि मेरे घर में एक keyboard ऑलरेडी पड़ा था। हुआ क्या था, इससे भी जो पुराना मेरा laptop था वो एक बार ख़राब हो गया था, तो उसमें keyboard की प्रॉब्लम आ रही थी, ख़राब उसका keyboard ही हुआ था, तो हमने एक एक्सटर्नल keyboard लिया था। अब ये बात है सात आठ साल पुरानी, तो आप सोच लो कितना पुराना keyboard होगा। तो ऑब्वियसली उस टाइम पर हमने वायर वाला लिया था, keyboard लिया था। तो अब क्योंकि मुझे उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा गंदा हुआ पड़ा है। तो प्लीज़ आप उसको देखकर बिल्कुल भी जज मत करना कि मिट्टी चढ़ी पड़ी है नॉट, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पुराना है और बिल्कुल यूज़ में नहीं है। लेकिन क्वेश्चन आया था तो मैं आप लोगों को दिखाना चाहती हूँ, तो इसलिए मैं स्पेस स्पेशली उसको निकाल कर लाई हूँ keyboard को, आप लोगों को स्पेशली दिखाने के लिए कि laptop में भी एक एक्सटर्नल अलग से keyboard अटैच हो सकता है। तो वो मैं आपको दिखा देती हूँ अब। तो ये देखिए, ये एक एक्सटर्नल keyboard है, ठीक है। ये मिट्टी वगैरह सब इग्नोर कर दो, ठीक है, because ये बहुत पुराना है। मैंने साफ़ किया है थोड़ा बहुत, है ना, साफ़ किया था I guess मेरे को मैंने। तो ये इस तरह से है। तो इस ये अब ये क्या है, ये तार वाला है। तो बिना तार वाला मैंने आपको बता ही दिया कैसे करना है, बिल्कुल माउस वाला प्रोसीजर है, कुछ अलग नहीं है। तो आपने क्या करना है, अब आपने देख लिया, ये देखो इसके साथ, ये देखो ये तार इसी की है, ये देखो connect, ये तार इसकी है, ठीक है। देखो ये इसकी इतनी लंबी तार है, यहाँ से कनेक्टेड है, यहाँ से निकल के ये पूरी इसकी तार है, ठीक है। तो हमने क्या करना है, हमने ये तार लेनी है, फिर हमने अपने laptop पर जाना है। Laptop पर अब हमने देखना है कि इसके यहाँ पर एक्सटर्नल कहाँ connect होता है। तो यहाँ पर, यहाँ पर पॉइंट्स हैं, तो यहाँ पर हमने देखना है यहाँ पर connect होगा तो यहाँ पर पॉइंट है, जहाँ पर पेन ड्राइव, डाटा केबल वगैरह connect होते हैं वहीं पर पॉइंट है। तो इसको हमने इसके अंदर इंसर्ट किया और ये connect हो गया, ठीक है। तो जैसे ही हम इसको तार को प्रॉपर यहाँ पर लगा देंगे, मतलब कि आपका keyboard connect हो गया है। तो अब अगर आप इसको यूज़ नहीं भी करते और इसके थ्रू टाइपिंग करते हैं तो भी आपको आपकी स्क्रीन पर सारा कुछ दिखाई देगा, ठीक है। स्क्रीन पर सारा कुछ अच्छे से टाइप होगा इसके थ्रू भी, ठीक है। तो इस तरह से आप एक्सटर्नल laptop, laptop में एक्सटर्नल keyboard connect कर सकते हैं। तो अगर वीडियो यूज़फुल लगा तो वीडियो को करना है आपने लाइक, ठीक है, और कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा, और चैनल को कर देना है subscribe. Thank you so much for watching this.